वेलकम फ्रेंड्स मैं आपके समने गोरो मिगलानी ये वीडियो देखने से पहले आप पीछे वाला वीडियो जुरूर देख लीज़ेगा क्योंकि पीछे वाली वीडियो में हमने ये डिसकस किया कि अगर कोई पार्टनर फरम को लोन देता है तो फरम उसको इंटरस्ट कैसे लोन प्रोफिट एन लोस अकाउंट में शो करना होता है ना कि प्रोफिट एन लोस एप्रोप्रेशन अकाउंट के अंदर इस वीडियो में हमने ये देखना है अगर कोई पार्टनर फरम से ही लोन ले ले तो फरम उसको कैसे डिल करेगी सिंपल सी बात पार्टनर्शिप ड यह बात नहीं करता मतलब है जब partner को हमने देखा पीसे वाली विडियो में जब partner फर्म को लोन देता है partnership deed में अगर कुछ नहीं लिखा हुआ तो हमको कितना interest पे करना होता है six percent interest पे करना होता है by default कोई information नहीं भी फिर भी अगर partner ने लोन दे दिया तो फर्म कितना पे करेगी 6% पे करेगी पर अगर पार्टनर ने फर्म से लोन ले लिया और पार्टनर्शिप डीड के अंदर ही अगर कोई बात नहीं है तो हम कितना इंट्रस्ट पे करें या ना करें ये बात इंडियन पार्टनर्शिप एक्ट में नहीं दिलकर भी ये बात decide कर सकते हैं कि हमको interest on loan क्या रखना है उसी के according एक firm partner को दिये हुए loan के उपर interest charge कर सकती है तो simple सी बात अब हम discuss कर लेते हैं कि interest on loan वो कौन सा loan जब partner firm से ले लेता है तो उसको हमने कैसे deal करना है simple सी बात मालो firm ने किसी बाहर की किसी party को loan दिया firm क्या करेगी उससे interest charge करेगी या नहीं करेगी बिलकुल करेगी उस charge किये हुए interest को firm कहां show करेगी profit and loss account की credit side में अगर firm ने किसी बाहर के person को loan दिया है तो firm उससे क्या लेगी interest लेगी और profit and loss account की credit में show करने वाली है इसी तरह से ही अगर किसी partner ने firm से loan ले लिया है तो firm उससे भी interest लेने वाली है और firm इस interest को कहां show करेगी profit and loss account की credit में show करेगी क्योंकि firm की नजरों में क्या होता है ये firm की नजरों में एक gain होता है फाइदा होता है तो इस gain को आपने कैसे deal करना है पहली बात तो अपने को बता चल गई कि ये credit side में show होता है नेचर क्या होती है, ये loan के उपर interest firm की नजरों में gain होगा, कहां पे show करना है, profit and loss account की credit में show करना है, तो पहली बात यह आती है कि हमको ये loan के उपर जो interest अभी देना है, कौन देगा, partner देगा, किसको देगा, firm को देगा, firm को देगा, firm की नजरों में क्या है, gain है, तो जब partner इस loan के उपर interest पे करने वाला है, तो partner की capital account क्या होने वाली है, कम होने वाली है, journal entry क्या करेंगे, यहां ध्यान से देखते हैं, partners, capital या फिर, अगर उनकी fixed capital है तो कौन सा आ जाएगा, current account, debit, debit हो गया, किस से debit होना है, interest से, जितना interest partner ने देना है, to interest on, loan to partner, जितना loan फरम ने partner को दिया हुआ है, उसके उपर interest हमको चार्ज करना है, partner की capital मैंने क्या कर दी, कम कर दी, कितने amount से, जितना amount मैंने interest लिया है, फरम ने लिया है, फरम की नजरों में यह interest क्या है, income है, और यह income हमको कहां शो करनी होती है, profit and loss account की credit में शो करनी होती है, तो आप क्या करो profit and loss account की credit में यह income शो कर दो, कौन सी income है यह, interest on loan वाली, जो आपने partner को loan दिया हुआ था, उस पे आपने interest ले लिया, वो interest आप ही income थी, पहले आपने income को credit कर दिया, अब वो income हमको जब write off करनी है, तो वो कहां चली जाएगी, profit and loss account की credit में चली जाएगी, profit and loss account की credit में कर दिया, यह account यहाँ पे credit था, यहाँ पे आकर क्या हो गया, debit हो गया, simple सी बात, पिछे वाली वीडियो और इस वीडियो का भ्यान से देखिएगा, पिछे वाली वीडियो के अंदर अगर partner ने firm को loan दिया हुआ था, तो उसके उपर loan के उपर interest, कहाँ पे add हो गया था, loan account में add हो गया था, पर इस वीडियो के अंदर हमने क्या देखा है, अगर किसी partner ने firm से loan दिया हुआ है, तो loan account में add नहीं होने वाला है, firm क्या करेगी, उसकी capital ने इसे कम कर लेगी, इसलिए मैंने उसकी capital क्या कर दी, कम कर दिया, पीछे वाली और इस वीडियो का बहुत ध्यान से देखिएगा, differentiate किये जिएगा, ताकि आप आगे की जो हम videos create करने वाले, आप उनके अंदर अच्छे से questions को deal कर पाएंगे, simple सी बात, इस वीडियो के अंदर हमने क्या देखा, अगर firm किसी बाहर की party को loan देती, तो firm क्या लेती, उससे interest लेने वाली थी, वो interest firm कहां शोगर देती, profit and loss account के credit में, क्यों, क्योंकि firm की नजरों में वो क्या है, gain है, इसी तरह से अगर firm ने partner को loan दे दिया है, तो partner से क्या firm लेने वाली है, interest लेने वाली है, तो firm की नजरों में तो definitely वो भी gain है, तो firm क्या, कहां शोगरेगी, profit and loss की credit side में शोगरेगी, तो पहले firm क्या करेगी, उसकी capital में इसी interest काट लेगी, firm की नजरों में income हो गई है, अब income को firm क्या करेगी, राइट ओफ करेगी, कहां पर राइट ओफ करोगी, करेगी, profit and loss account की credit में, आपने यह item यहां पर credit की थी, यहां पर आगे क्या हो गई, debit हो गई है, तो यह हमारी यहां पर यह entry complete हो गई, तो मिलते हैं next videos में कुछ practical questions के साथ, तो यहां तक का video देखने के लिए आपका धन्यवाद,